सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी और ओप्पो की तरफ से। रेडमी का 9 प्राइम जो आपको मिल जाएगा दस हज़ार में, दूसरी तरफ है ओप्पो का A33 जो आपको मिल जाएगा बारह हज़ार का। ये भी हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अगर आप दस हज़ार खर्च करते हैं तो 9 प्राइम के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है cover, simple transparent back cover, quality इसकी नॉर्मल ही है। मोबाइल मिलता है रैपर में, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। फास्ट चार्जर तो इस मोबाइल के साथ आपको नहीं दिया गया, लेकिन ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से ख़रीद के एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में रेडमी के 9 प्राइम के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं इस मोबाइल के साथ आपको बहुत अच्छे ही दिए गए हैं। बस एक कमी मुझे ये लगी, अगर चार्जर भी बढ़िया होता अट्ठारह वाट का तो बहुत अच्छा रहता। बाकी टाइप सी केबल का सपोर्ट है, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं ओप्पो के A33 पे तो बारह हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं ओप्पो को, इसमें आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं अंदर दिए गए हैं मिनी बॉक्स के अंदर कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है वैसे ही सिंपल ट्रांसपेरेंट बैक कवर, एक डेटा केबल दी गई है, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत अच्छी हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है, आपको अलग से खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों देखा जाए तो एक बड़ा फ़र्क है चार्जर को लेकर। अब ये सारा सामान आपको मिलता है ओप्पो के A33 के साथ बारह हज़ार में, तो चार्जर के अंदर फ़र्क है इन दोनों मोबाइल्स में। ज़्यादा अच्छे कंटेंट्स आपको ओप्पो के A33 के साथ ही मिल जाते हैं, लेकिन इसकी कीमत भी दो हज़ार ज़्यादा है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह फिर भी सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी दी गई है दोनों मोबाइल्स में आपको वो मिलती है प्लास्टिक के टाइप की। 9 प्राइम में हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, तो ज़्यादा शाइनी तो नहीं है। क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने की वजह से आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम इसके बैक पैनल पे बहुत कम देखने को मिलती है। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के A33 का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा शाइनी है। आप देख सकते हैं लुक वाइज ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया लग रहा है, लाइट की रिफ्लेक्शन बहुत अच्छी मिल जाती है इसके बैक पैनल पे, लेकिन कमी यह है इस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो ओप्पो में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही दिया गया है। नाइन प्राइम में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे मिल जाते हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा इसका भी आठ मेगापिक्सल का है और फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको बैक पैनल पे ही दिया गया है कैमरे के ठीक नीचे। दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में वैसे तो कैमरे की परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल ही मिलती है, लेकिन फिर भी कीमत के हिसाब से देखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया है रेडमी का नाइन प्राइम। इसकी कीमत भी कम है और इसके अंदर आपको कैमरा भी काफ़ी बढ़िया दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन में वैसे मुझे दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे, क्योंकि क्वालिटी में नाइन प्राइम अच्छा है और लुक वाइज ओप्पो का A33. बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की, लेकिन ओप्पो के अंदर ये काफ़ी बड़ी कमी है, इसमें आपको बारह हज़ार में एच डी प्लस की डिस्प्ले दी गई है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के नाइन प्राइम में आपको I P S full H D plus display मिल जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर नाइन प्राइम ज़्यादा अच्छा है, इसके अंदर आपको full H D plus display दी गई है, लेकिन एक्चुअल में कलर्स में कितना फ़र्क है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करूँ दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो रेडमी के नाइन प्राइम में आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। ओप्पो के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है और अच्छी चीज़ ये है दोस्तों इसकी डिस्प्ले में आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो जब आप ऐसे ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं तो इस मोबाइल में आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है नाइन प्राइम के कंपैरिजन में। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके करीब से मैं आपको दिखा देता हूँ। अब दोस्तों ओप्पो के अंदर वैसे तो कमी है, इसके अंदर आपको एच डी प्लस की डिस्प्ले मिलती है, लेकिन डिज़ाइन अगर आप देखेंगे डिस्प्ले का तो नाइन प्राइम में नॉच वाले डिज़ाइन है। ओप्पो के अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा दिया गया है लेफ्ट साइड पर, इसके अंदर आपको पंच होल कैमरा मिल जाता है। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है ओप्पो का। इसी के साथ एजिस बेजल्स आपको दोनों की डिस्प्ले में लगभग बराबर ही दिए गए हैं। बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले के कलर्स के बारे में, ब्राइटनेस किसमें ज़्यादा अच्छी है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं क्लियरली ओप्पो के A33 की डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है, कलर्स हैं, वो रेडमी के नाइन प्राइम के अंदर आपको जो दिए गए हैं उनसे ज़्यादा बढ़िया हैं। तो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है डिस्प्ले की क्वालिटी, वो ओप्पो के अंदर ही ज़्यादा अच्छी है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिल जाती है। अच्छी चीज़ यह है सिम की ट्रे ऐसी दी गई है दोनों के अंदर, आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं दोनों मोबाइल्स में। वॉल्यूम के बटन आपको ओप्पो में लेफ्ट साइड पर ही दिए गए हैं सिम की ट्रे के ठीक नीचे। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में बिल्कुल सेम जगह पर charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। टाइप सी पोर्ट दिया गया है दोनों के अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में पावर के बटन्स, वॉल्यूम के बटन्स आपको नाइन प्राइम में राइट साइड पर ही दिए गए हैं पावर के बटन के ऊपर। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो ओप्पो में प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। नाइन प्राइम के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है और I R blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं, लेकिन ओप्पो में काफ़ी बड़ी कमी ये है, इसकी कीमत भी दो हज़ार ज़्यादा है, बारह हज़ार कीमत है इसकी, लेकिन इसके अंदर आपको दी गई है तीन जी बी की रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज।
वहीं दूसरी तरफ 9 प्राइम में 2000 कम में आपको दी गई है 10,000 में चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो दोस्तों रैम और स्टोरेज आपको 9 प्राइम के अंदर ही ज़्यादा अच्छी दी गई है ओप्पो के A33 से। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो ओप्पो के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, रेडमी के 9 प्राइम में आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में दोनों बढ़िया हैं, दोनों ही मोबाइल्स बैटरी को लेकर काफ़ी अच्छे हैं। ओप्पो और भी ज़्यादा अच्छा है, इसके साथ आपको चार्जर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो ओप्पो के A33 के अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 460 प्रोसेसर, रेडमी के 9 प्राइम में आपको मिल जाता है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में रेडमी का 9 प्राइम ही ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, हैवी यूज़ के अंदर इसमें आपको कम दिक्कत देखने को मिलेगी ओप्पो के A33 के कंपेरिजन में। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको ओप्पो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप ओप्पो का A33 ही खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी में वैसे तो दोनों अच्छे हैं, लेकिन ओप्पो के साथ आपको चार्जर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, आप Oppo A33 खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन के अंदर दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है 9 प्राइम की, लेकिन लुक वाइज डिज़ाइन अच्छा है ओप्पो का। तो अगर आपको क्वालिटी अच्छी चाहिए तो आप रेडमी का 9 प्राइम ले सकते हैं, और अगर आपको देखने में डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप ओप्पो का A33 ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो आप रेडमी का 9 प्राइम ही खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। आखिर में अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो भी आप 9 प्राइम लीजिएगा, कम कीमत में इसमें आपको कैमरा काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। अच्छे कैमरे के लिए भी आप 9 प्राइम खरीदिएगा। तो दोस्तों देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर तो दोनों अच्छे हैं, लेकिन ओप्पो के अंदर आपको दो खूबियाँ बहुत अच्छी मिल जाती हैं। एक तो इसकी डिस्प्ले, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी के साथ चार्जर अच्छा दिया गया है। अगर आपके लिए दो खूबियाँ मैटर करती हैं तो आप ओप्पो खरीदिएगा। लेकिन अगर आपको ये तीन चीज़ें अच्छी चाहिए जो 9 प्राइम में ज़्यादा अच्छी हैं तो आप 9 प्राइम खरीदिएगा। एक तो ज़्यादा अच्छा कैमरा, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर, और तीसरा अच्छी रैम और स्टोरेज। रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको ज़्यादा दी गई है। तो दोस्तों देखा जाए तो वैसे कम कीमत में ज़्यादा खूबी आपको मिल जाती है 9 प्राइम के अंदर। बाकी अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ ओप्पो के अंदर ही अच्छी है तो आप ओप्पो भी ले सकते हैं। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओप्पो के A33 की डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे काफ़ी पसंद आई, इस वजह से मुझे ये मोबाइल अच्छा लगा। आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।